नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel panditain chachi में। तो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं ahoi ashtami vrat katha। प्राचीन काल में किसी नगर में एक साहूकार रहता था। उसके सात लड़के थे। दिवाली में पहले साहूकार की पत्नी घर की लीपा पोती के लिए मिट्टी लेने खदान में गई और अपनी कुदाल से मिट्टी खोदने में लग गई। दैवयोग से उसी जगह एक सेह यानी स्याही की मान थी। अनजाने में उस स्त्री के हाथ से कुदाल स्याही के बच्चों को लग गई, जिससे उसके बच्चे की मृत्यु हो गई। अपने हाथ से हुए इस पाप के कारण साहूकार की पत्नी को बहुत दुख हुआ, परंतु अब कर भी क्या सकती थी, इसलिए वो शोकाकुल पश्चाताप करती हुई लौट आई। लेकिन कुछ दिनों के बाद साहूकार के बेटे का निधन हो गया। फिर इसके बाद उसके दूसरे, फिर तीसरे, इस प्रकार साल भर के अंदर ही उसके सभी बेटों की आकस्मिक मृत्यु हो गई। साहूकार की पत्नी अत्यंत दुखी रहने लगी। एक दिन अपने पास पड़ोस की महिलाओं को अपने दुख का कारण बताते हुए कहा कि उससे जानबूझकर कभी किसी के साथ बुरा नहीं किया, लेकिन हाँ, एक बार जरूर उसने अनजाने में एक पाप किया है। उन्होंने महिलाओं को बताया कि एक बार वह खदान में मिट्टी खोदने गई थी, जहां उसके हाथों एक सेह के बच्चे की हत्या हो गई थी। शायद यही कारण मेरे सात बेटों की मृत्यु हुई है। यह सुनकर एक पड़ोस की वृद्ध महिला ने कहा कि यह बताकर तुमने जो पश्चाताप किया है उससे तुम्हारा आधा पाप खुद ही नष्ट हो गया है। अब तुम एक काम करो कि अष्टमी तिथि को भगवती माता की शरण लेकर सेह और सेह के बच्चों का चित्र बनाकर उनकी पूजा अर्चना करो और क्षमा याचना करो। ईश्वर की कृपा से तुम्हारा ये पाप जरूर धुल जाएगा। साहूकार की पत्नी ने ठीक वैसा किया। उसने हर कार्तिक कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को नियमित रूप से उपवास रख विधि विधान पूजन किया। तत्पश्चात उसे सात पुत्र रत्नों की प्राप्ति हुई। कहते हैं तभी से अहोई व्रत रखने की परंपरा शुरू हुई। बोलो ahoi ashtami की जय हो। ahoi ashtami का व्रत महिलाएं अपनी संतान की लंबी उम्र के लिए रखती हैं। ये व्रत हर कार्तिक कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को रखा जाता है। इस व्रत में अहोई माता की पूजा की जाती है। कहते हैं जो माताएं ahoi ashtami का व्रत विधि विधान से पालन करती हैं, उनके संतान के जीवन में सदैव खुशहाली और समृद्धि बनी रहती है। साथ ही उन्हें स्वस्थ और लंबे जीवन की प्राप्ति होती है। इस दिन अहोई माता की पूजा के साथ ही शाही और उनके बच्चों की पूजा भी करनी चाहिए। ऐसी लगी जानकारी अगर पसंद आई हो तो हमारे चैनल panditain chachi को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। बोलो अहोई माता की जय हो।